उत्तराखंड में कोरोना का कहर लगातार बढ़ता ही जा रहा है। प्रदेश के शहरी विकास मंत्री मदन कौशिक निजी अस्पताल में भर्ती हो गए हैं। मदन कौशिक एक कोरोना संक्रमित के संपर्क में आए थे, जिसके चलते वो पाँच दिन तक होम क्वारंटीन भी रहे। लेकिन अब स्वास्थ्य कारणों और एहतियात के तौर पर मदन कौशिक निजी अस्पताल में भर्ती हो गए हैं। प्रदेश में कोरोना मरीजों की तादाद लगातार बढ़ती जा रही है। कोरोना मरीजों का आंकड़ा तेईस हजार के पार पहुंच गया है, जिसमें सात हजार पांच सौ पिछहत्तर एक्टिव केस हैं, जबकि पंद्रह हजार नौ सौ बयासी मरीज डिस्चार्ज हो चुके हैं। वहीं कोरोना से तीन सौ तीस लोगों की मौत भी हुई है। तो कोरोना का देवभूमि में अटैक लगातार बढ़ता जा रहा है। निजी अस्पताल में मदन कौशिक भर्ती हो गए हैं। एक कोरोना संक्रमित के संपर्क में आए थे मदन कौशिक और पांच दिन तक होम क्वारंटीन भी रहे थे, लेकिन अब स्वास्थ्य कारणों और एहतियात के तौर पर निजी अस्पताल में भर्ती हो गए हैं मदन कौशिक। नई टिहरी में कम्युनिटी स्प्रेड को रोकना प्रशासन के लिए चुनौती बन गया। अभी तक शहर में चवालीस कोरोना पॉजिटिव केस निकल चुके हैं और शहर में दस कंटेनमेंट जोन बनाए गए हैं। वहीं कंटेनमेंट जोन के बाहर रह रहे स्थानीय लोगों का कहना है कि कंटेनमेंट जोन को काफी दूर से बंद किया गया है, जबकि इस रास्ते के बीच में बहुत से छोटे-छोटे रास्ते हैं जिनसे कंटेनमेंट जोन में रह रहे लोग बाहर निकल रहे हैं। लगातार लोगों की आवाजाही हो रही है, जिससे स्थानीय लोगों में डर का माहौल है और संक्रमण का खतरा बढ़ रहा है। तो चवालीस कोरोना पॉजिटिव केस पाए गए हैं नई टिहरी में, दस कंटेनमेंट जोन बनाए गए हैं। हालांकि ये भी लोगों का कहना है कि कंटेनमेंट जोन से लोगों की आवाजाही लगातार जारी है, लोग निकल रहे हैं बाहर, ऐसे में उनमें खौफ का माहौल है।
ये रास्ता जो यहाँ पे जो बंद कर रखा है, यहाँ पे बंद नहीं होना चाहिए था, ये रास्ता नीचे बंद होना चाहिए था, क्योंकि वहाँ से जो पैदल आ रहे हैं वो सारे हमारे घर की तरफ से आ रहे हैं, तो दिक्कत किसके लिए, हमारे लिए है ना। यहाँ से तो गाड़ियों का रास्ता बंद हो गया है, वहाँ से नीचे से तो कोई रास्ता बंद नहीं है। इनको तो खाली वहाँ सीढ़ी में वो करना चाहिए ना, सीढ़ी ब्लॉक कर दे।
तेईस सितंबर से उत्तराखंड विधानसभा का मानसून सत्र शुरू होना है। ऐसे में सत्र को कैसे सुचारू रूप से चलाया जाए, इसको लेकर विधानसभा अध्यक्ष प्रेमचंद अग्रवाल ने लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला से मुलाकात की। साथ ही विधानसभा सत्र के संचालन को लेकर सुझाव भी लिए। इस बार कोरोना के चलते वर्चुअल सत्र कराने की तैयारी है। आपको बता दें कि विधानसभा का मानसून सत्र तेईस, चौबीस और पच्चीस सितंबर तक चलेगा। इस बार का विधानसभा सत्र हंगामेदार रहने वाला है। तेईस सितंबर से शुरू होने जा रहे विधानसभा सत्र के पहले दिन कांग्रेस पांच बड़े मुद्दों को लेकर धरने पर बैठने की तैयारी में है। कांग्रेस ने अपने वर्चुअल सम्मेलन में अपने तमाम कार्यकर्ताओं के साथ इस बात को लेकर रणनीति बना ली है। विधानसभा सत्र के पहले दिन कांग्रेस किसानों के मुद्दे सहित बेरोजगारी, कोरोना में सरकार की बदइंतजामी और देवस्थानम बोर्ड के गठन को लेकर प्रदर्शन करेगी। इसके साथ ही कांग्रेस बारह सितंबर को भी पूरे प्रदेश में ब्लॉक स्तर तक बेरोजगारी के मुद्दे पर सरकार के खिलाफ हल्ला बोलेगी।
संगठनात्मक विषयों पर बातचीत हुई, आंदोलनात्मक विषयों पर बातचीत हुई और प्रदेश अध्यक्ष ने बड़ा कार्यक्रम दिया है, बड़ी घोषणा करी है। 12 सितंबर जो आगामी है उस दिन हम पूरे प्रदेश के ब्लॉक मुख्यालयों पे, जिला मुख्यालयों पे, नगर मुख्यालयों पे बेरोजगारी के मामले में जो राज्य की सरकार पूरी तरह से फेल हुई है बेरोजगार नौजवानों को रोजगार देने में।